ओमो नमाहिश्वाय दोस्तो सिंघरासी वले जात्कों का इस चैनल पे स्वागत इस वडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कर्म फल दाता सनिदेव 6 अप्रेल 2024 को अपना नक्षत्र परिवर्तन करने वले हैं तो इसका सिंघरासी वले जात्कों के जिवन में कैसा प्रभाव देखने के लिए मिलने वला है तो दिखित 6 अप्रेल 2024 की दोपहर तीन बचकर 55 मिनट पर सनिदेव राहु के नक्षत्र सत विसा नक्षत्र को छोड़ कर पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र में प्रविश करने वले हैं पूर्वा भाद्रपद गुरु का नक्षत्र माना जाता है यहाँ पर 27 अप्रेल 2025 तक सनिदेव ब्रहमण करने वले हैं एक साल तक सनिदेव गुरु के नक्षत्रों में प्रभावी होकर सभी रासी वले जात्कों के जिवन में अलग-अलग प्रभाव डालने वले हैं सिंघरासी वले जात्कों के जिवन में क्या प्रभाव दिखाई देगा इस वडियों में हम आपको जानकारी देने वले हैं सिंघरासी वले जात्कों सनिदेव आपके वैवाहिक भाव और आपके रोग भाव के स्वामी माने जाते हैं और जो देव गुरु प्रहस्पती होते हैं वो आपके लिए प्रबल राजयोग प्रदाता ग्रह माने जाते हैं गुरु आपके पंचम भाव और आपके अश्टम भाव के स्वामी माने जाते हैं ऐसे में गुरु और सनी का संबंध आपके लिए क्या परिणाम देने वाला है सबसे पहले तो हम आपको बता दें कि जोतिश सास्त्र में सनी देप को सबसे मंद गती से चलाइमान रहने बला ग्रह माना गया है यानि प्रत्यक व्यक्ति के जिवन में सबसे लंबे समय तक ब्यापक प्रभाव सनी ग्रह का होता है क्योंकि सनी एक रासी में धाई वर्ष तक गोचर करते हैं सनी देप के बारे में भले ही नाकरात्मक धार्णा लोगों के मन में बनी हुई है लेकिन ऐसे स्थती बिलकुल भी नहीं है जन्मकुंडली पर प्रभावी सनी की अवस्था जीवन में उन्नती देती है परिवार जनों का सहयोग भी दिलबाती है वहीं जन्मकुंडली में सनी अगर मजबूत अवस्था में विराजित हों तो जातक बहमुखी प्रतिभा का धनी भी बनता है यानि एक साथ कई विधाओं के जानकारी ऐसे विक्ति के पास होती है सनी का बली प्रभाव जातक को रंक से राजा भी बना सकता है और कई भवन, कई भूमी और कई वाहन का मालिक ऐसा विक्ति सनी के सुब होने पर बनता है यही सनी देव जब जन्म कुंडली पर नाकरात्म कवस्था में विराजित हों तो कई प्रकार के असाथ धेरोग देते हैं जैसे कैंसर, पेरलाइसिस, जुखाम, अस्थमा, टीवी की समस्या और सनी के कमजोर होने पर ही हड़ी जनित बीमारी मिलती है सनी का पिडित प्रभाव, मांसिक असांती वहें कर्म छत्र के मामले में भी कई प्रकार के समस्याओं को देने लगता है अब आई हम आपको बताते हैं कि सिंग राशी वेले जातकों के जीवन में क्या प्रभाव मिल सकता है ये जानकारी आपके लिए बहुत ही खास और महत्तुपूर्ण है और आपके चंद राशी के उपर प्रभावी और आधारित है तो आप इसे इसी आधार पर देखें सिंग राशी वेले जातकों सनिदेव 6 अप्रैल 2024 को आपके कुंडले के सब्तम भाव पर मूल त्रकोडस्त होकर अपना नक्षत्र परिवर्तन करेंगे और पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र में जाने वले हैं तो यहां पर आपके जिवन में चुकि सब्तम भाव से पार्टनर्शिप के बारे में जिवन साथी के बारे में डेली विजज़ की इंकम के बारे में धैनिक व्यवसाय के बारे में विचार किया जाता है सनी देव की तीसरी द्रिष्टी आपके भागे भाव पर जा रही है सब्तम द्रिष्टी आपके रासी के लगन भाव पर जा रही है और दसम द्रिष्टी आपके रासी के सुक भाव पर जा रही है तो 6 अप्रेल 2024 से सनी का नक्षत्र परिवर्तन सिंग रासी वले जातकों के जीवन में पारिवारिक साकरात्मक्ता देने वला है पारिवारिक जीवन में यदि आपको पिछले समय से अत्यधिक दवाव का या पारिवारिक जीवन में कई प्रकार की प्रित्कूलताओं का समना करना पड़ रहा है उससे आपको निजात मिल सकती है सनिदेव आपके सप्तम भाव पर विराजित हैं और गुरू के नक्षत्रों में जाएंगे तो इस समयाबधी में आपके लिए सिक्षा के मामले में समय बहुत ही भागिशाली रहने बला है एजुकेशन फिल्ड में जुड़े हुए सिंख रासी बेले जाप्तकों के जीवन में एक आगरता की बढ़ुत्तरी और आपके सिक्षा के छित्र में आप अत्तिधिक प्रदर्शन कर सकते हैं मनो बांचित परिणाम भी प्राप्त कर सकते हैं सिंख रासी बेले जाप्तकों इस समयावदी में यदि आप नई जमीन, नया भवन, नया वाहन खरिदना चाहते हैं सनिदेव की दसम द्रिष्टी आपके रासी के चतुर्त भवावपस जा रही है पिछले समय से यदि आप अपने जीवन में भवतिक सुखों से जुड़े हुई किसी भी चीज को खरिदना चाहते हैं लेकिन यदि आप नहीं ले पा रहे हैं तो आपके जीवन में सनिदेव के नक्षत्र परिवर्तन से सफलता आपको मिले वली है गुरू के नक्षत्रों में प्रभावी सनी आपके जीवन में रुका हुआ धन भी आपको दिलवा सकते हैं इस समयाबधी में सिंगरासी के ऐसे जातक जो दर्शन सास्त्र, रिसर्च, अनुसंधान के छेत्रों में पढ़ाई कर रहे हैं या इन छेत्रों में आपका जुड़ाव है तो ये समय आपके जीवन में सुब रहने वला है उसके साथ साथ सिंगरासी बले जातकों के जीवन में करियर में तरक्की के अवसर मिल सकता है गुरू के नक्षत्रों में प्रभावी सनी आपको प्रमोसन का योग भी दिलवाएंगे और आपके कारियों में एक रूपता काफी ज़्यादा मिलने वली है पिछले समय में सनी देव राहू के नक्षत्रों में चल लहे थे और आपके रासी के लिए सस नाम का राजयोग भी बनाए हुए थे सनी की सब्तम दृष्टी आपके लगन भावपर जा रही थी इससे आपकी बहुत धिक छमताओं में काफी हडबड़ा हड और आपके मन में काफी चंचलता बनी हुई थी वियर्थ की बातें और वियर्थ की नाकरात्म का वस्था को आप अपने उपर हावी कर रहे थे गुरु के नक्षत्रों में प्रभावि सनी आपके मन में एकागरता और सात्विक विचारधारा देने वाले हैं और कहीं न कहीं ये समय आपके जिवन में पारिवारिक जिवन के लिए तो बहतर है ही वयवाहिक जिवन के लिए भी स्त्रिष्ट रहने वला है एक और आपको जिवन साथी का सहयोग मिल सकता है वहीं ऐसे जातक जो सिंग रासी के हैं अविवाहित हैं विवा की कामना लेकर चल ले हैं यहाँ पर सनिदेव आपके जिवन में नवीन वयवाहिक प्रिस्ताव भी आपको दिलबा सकते हैं सिंग रासी बेले जातकों को दो बिशे सावधानी इस समय अंतराल में बरतने के आवसकता रहने वली है सबसे पहले तो सिंग रासी बेले जातकों को अपने जिवन में आती उत्सास से बचना चाहिए व्यक्तिकर जीवन में यदि आपको कोई अच्छा अनुभव दे रहा है कोई घर का अनुभवी व्यक्ति है या घर से बाहर का वी है उसको आप अपने जीवन में जरूर लेने का प्रियास करें और दूसरा सिंगरासी वले जातकों को अपने जीवन में सुवता प्राप्त करने के लिए क्रोध से भजना चाहिए क्रोध पूर्वक और आवेक पूर्वक इस्थती यदि आप बार बार निर्मित करेंगे तो इससे आपके सामाजिक छवी विखराप हो सकती है और परिवार में भी समस्या आपको मिल सकती है अगर आपके लिए उपाई की जानकारी दिया जाए सभी प्रकार के सनी जन्य दुस्प्रभावों को समाब्त करने के लिए ओम नमः शिवाय इस मंत्र का जब करना सुब रहने वला है तथा सिंग रासी बेले जातकों को अपने मन, वचन और कर्म के द्वारा किसी विक्ति को नुकसान नहीं पहुजाना चाहिए उम्मिद है जानकारी सिंग रासी बेले जातकों को बेहतर लगे आने वाले समय में यदि आप पन्नी वडियोज को देखना चाहते हैं इस चैनल से जरूर जुड़े उम नमा श्वाय